तो लोग हमें फ़ोन कर करके चलती मेरी, मैं बाइक चला रहा हूँ और फ़ोन आ गया कि अरे आप फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे हो। मैंने कहा अरे मैं बिज़ी हूँ इसीलिए नहीं उठाया ना फ़ोन। आप आप कौन होते हैं मुझे ये कहने वाले कि फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे हो? मुझे गवर्नमेंट ने ये जिम्मेदारी थोड़ी दी है कि तुम्हारा हर फ़ोन उठाऊंगा मैं। भाई जाहिर सी बात है, मैंने अवेलेबिलिटी शो करी है यूट्यूब पे कि हाँ ये मेरा नंबर है, ये मेरा कॉन्टैक्ट है, आप यहाँ संपर्क कर सकते हैं जब भी आपको कोई समस्या हो। तो होती है जितनी कोशिश मुझसे बनती है उतनी मैं हर एक क्वेरी को, हर एक सवाल को सुलझाने की कोशिश करता हूँ सामने वाले की। लेकिन जब कभी नहीं सुलझा पाता हूँ एक के दुक्के की, तो वो सामने वाला यूँ भड़कता, अरे क्यों भाई हमारे सवाल का जवाब क्यों नहीं दे रहे हो और गाड़ी चला रहे हो, रोक के बात करो मुझसे फ़ोन फ़ोन पे। ऐसा भी बोला गया है मुझे लोगों ने। तो ऐसा तो कुछ है नहीं कि जिम्मेदारी मुझे किसी ने दे रखी है, नहीं, मैं अपनी इच्छा से करता हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगता है बताना।
मत मारो पिचकारी नंदलाल, जसोदा जी के लाल, गुजरिया पैया पड़ी।
मेहनती और मशहूर, इन दोनों के होने में एक बहुत बड़ी मुसीबत है। मेहनती और मशहूर होने में एक बहुत बड़ी मुसीबत ये है कि आपकी मसरूफ़ी को आपकी मगरूरी समझ लिया जाता है। मसरूफ़ी यानी आप बिज़ी हैं, व्यस्त हैं, मसरूफ़, फुर्सत नहीं है, मसरूफ़ हैं, बहुत बिज़ी हैं, व्यस्त हैं, इसको आपकी मगरूरी समझ लिया जाता है, यानी आपका ईगो, घमंड, कि आप अपने आप को बहुत कुछ समझने लग गए हैं कि भाई अब तो मशहूर हो गए हैं, अब कहाँ बात करेंगे, ये समझ लिया जाता है। बल्कि होता यह है कि आदमी जितना ज़्यादा मशहूर हो गया है तो ये भी है कि उतना ही ज़्यादा काम भी उसके पास ज़्यादा आ चुका है, और जितना ज़्यादा काम आएगा वो उतना ज़्यादा मसरूफ़ होगा, क्योंकि वो मेहनती आदमी है ना, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा काम में वक्त अपना लगाता है, तो व्यस्त रहता है, बिजी रहता है। और इसके चलते कई बार ऐसा हो जाता है कि कई चीज़ों में वक्त की कटौती हो जाती है। जब काम में वक्त ज़्यादा देने लगता है इंसान तो दूसरी चीज़ों में वक्त की कटौती हो जाती है, कम वक्त वहाँ दे पाता है। तो जैसे ही कम वक्त दे पाता है तो सामने वाला ये समझ लेता है कि अरे तुम्हें तो अब हमारी पड़ी नहीं है, तुम्हें तो अब हमारी फ़िक्र ही नहीं है, तुम्हें तो अब अब हमसे क्या लेना देना, अब तो तुम मशहूर हो गए हो, है ना। मगर मैं उन व्यक्तियों में से नहीं हूँ जो ये भूल जाएं कि मैं मशहूर हुआ ही किस वजह से हूँ। मैं लोगों की वजह से हुआ हूँ। लोग मुझे जानते हैं, लोगों को मेरा काम पसंद आया, लोगों के लिए ही मैंने काम किया है। काम पसंद क्या आया? <laughs> मेरा काम तो ऐसा ऐसा तो कुछ है नहीं कि मैं एंटरटेनमेंट के लिए किया मैंने कुछ और जो लोगों को पसंद आया, नहीं, इन्फॉर्मेशन के लिए किया मैंने, लोगों के लिए काम किया तो लोगों को मैं पसंद आया और लोगों ने मुझे ऊपर चढ़ाया कि अरे सर आप बहुत बढ़िया सिखाते हैं, बताते हैं।
वो मेरी आदत रही है लोगों के लिए मदद करना, लोगों की मदद करके उन्हें बताना। लेकिन एक नुकसान देखिए इस में क्या होता है, जब आप लोगों के लिए काम करने लगते हैं ना, लोगों को देने लगते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा उनकी एक्सपेक्टेशन से भी ज़्यादा उन्हें देने लगते हैं, जितना आ, उनको अवेलेबल नहीं हो रहा है, जितने की वो कीमत भी नहीं चुका पाएंगे, उससे भी ज़्यादा आप देने लगते हैं, निःशुल्क आप देने लगते हैं, तो सामने वाले की जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। ये लाजमी है, बहुत ज़ाहिर सी चीज़ है कि सामने वाला फिर और ज़्यादा एक्सपेक्ट करता है आपसे, उम्मीद और ज़्यादा लगाता है कि यार इतना दिया है तो ये भी देगा, इतना दिया है तो ये भी देगा, इतने जवाब मिले हैं तो ये जवाब भी मिलेगा ही मिलेगा। ये सामने वाले की उम्मीदें बढ़ती, बहुत ज़ाहिर सी चीज़ है। इसमें मैं आ, ये भी नहीं कह सकता कि एक के दुक्के की बात है, सबके साथ यही होता है कि जितना हम देने लगेंगे उतना ज़्यादा सामने वाले को ये लगने लगेगा अरे ये तो हमारा हक है, हम और लेंगे। और जैसे ही सामने वाला देना थोड़ा कम कर दे किसी भी वजह से, भले वो चाह कर या जानबूझकर कम करे या फिर अनजाने में अगर वो चीज़ या वो टाइम कम हो जाए, तो सामने वाले को लगने लगता है अरे ये क्या भाई, तुम्हारी तो जिम्मेदारी थी, जबकि ज़िम्मा नहीं था, <laughs> है ना। जिस कदर हमारे साथ अक्सर होता है कि हम यूट्यूब पे क्योंकि वीडियोस डालते हैं, सिखाते हैं लोगों को, निःशुल्क देते हैं वो ज्ञान, तो लोग हमें फ़ोन कर करके चलती मेरी मैं बाइक चला रहा हूँ और फ़ोन आ गया कि अरे आप फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे हो। मैंने कहा अरे मैं बिज़ी हूँ इसीलिए नहीं उठाया ना फ़ोन, आप आप कौन होते हैं मुझे ये कहने वाले कि फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे हो, मुझे गवर्नमेंट ने ये जिम्मेदारी थोड़ी दी है कि तुम्हारा हर फ़ोन उठाऊंगा मैं। भाई जाहिर सी बात है, मैंने अवेलेबिलिटी शो करी है यूट्यूब पे कि हाँ ये मेरा नंबर है, ये मेरा कॉन्टैक्ट है, आप यहाँ संपर्क कर सकते हैं जब भी आपको कोई समस्या हो। तो होती है जितनी कोशिश मुझसे बनती है उतनी मैं हर एक क्वेरी को, हर एक सवाल को सुलझाने की कोशिश करता हूँ सामने वाले की। लेकिन जब कभी नहीं सुलझा पाता हूँ एक के दुक्के की, तो वो सामने वाला यूँ भड़कता, अरे क्यों भाई हमारे सवाल का जवाब क्यों नहीं दे रहे हो और गाड़ी चला रहे हो, रोक के बात करो मुझसे फ़ोन फ़ोन पे, ऐसा भी बोला गया है मुझे लोगों ने। तो ऐसा तो कुछ है नहीं कि जिम्मेदारी मुझे किसी ने दे रखी है, नहीं, मैं अपनी इच्छा से करता हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगता है बताना। आपकी भी क्लास मैंने घंटे भर की क्लास को दो दो घंटे तक लिया है। कंप्यूटर काम नहीं किया तो फ़ोन पर वीडियो क्लास मैं आपको सिखाया है मैंने, अगर आपको ध्यान हो तो। जब भी आपसे बात करी, इनफैक्ट आप क्या, ये सिर्फ आपके लिए कोई स्पेशल नहीं, सबके साथ ऐसा ही करता हूँ मैं, सबको ऐसा ही सिखाता हूँ, पूरे मन से सिखाता हूँ, भेदभाव है नहीं मेरे मन में किसी को सिखाने के प्रति, क्योंकि मैं सिखाता हूँ, मैं संगीत की सेवा कर रहा हूँ, किसी भी विद्यार्थी की नहीं, संगीत की सेवा कर रहा हूँ, इसको आगे बढ़ा रहा हूँ, है ना। कई बार एक्स्ट्रा वक्त भी दिया है, और ऐसा भी नहीं कि आपने मांगा हो या मैं एहसान जता रहा हूँ, नहीं, मुझे अच्छा लगता है करना तो मैंने किया है। लेकिन ऐसे में अगर एक आध बार कभी ना हो तो उसको ये ना समझ लिया जाए कि मैं डाउन टू अर्थ नहीं हूँ या मैं आगे बढ़ गया हूँ, क्योंकि न तारीफ न आलोचना मुझ पर कुछ असर नहीं करता है।
न प्रशंसा न आलोचना। किसी की प्रशंसा कि अरे सर आप तो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया और मैं चढ़ जाऊं ऊपर, नहीं, मैं अपनी हथौड़ी अपने हाथ रखता हूं, मुझे कोई और नहीं मिला सकता है, है ना। मैं वो तबला नहीं हूं कि जिसको आपने दो हथौड़ी मारी मैं चढ़ जाऊंगा और दो हथौड़ी मारी तो मैं उतर जाऊंगा, नहीं, मैं अपनी हथौड़ी अपने हाथ रखता हूँ, ट्यून रखता हूँ अपने आप को। मुझे मालूम है मुझ में क्या कमी खामी है, मुझे कोई ना चढ़ा सकता ना उतार सकता है। तो डाउन टू अर्थ तो मैं ऑलरेडी ही हूँ। डाउन टू अर्थ रहकर आसमां पे नज़र मेरी हमेशा रहती है, पैर ज़मीन पर और जो मेरी मंजिलें हैं वो आसमान है, है ना। और इनफैक्ट आसमान भी नहीं है, मैं ऊंचाई नहीं, मैं गहराई चाहने वालों में से हूँ। मैं वो व्यक्ति हूँ जिसे ऊंचाई नहीं चाहिए, जिसे वो मशहूर होना ये मेरा मकसद कभी न रहा है न रहेगा। मैंने काम किया है लोगों के लिए, लोगों ने पसंद किया है उस काम को। मैं ये भी नहीं कहता कि मुझे पसंद करो, काम पसंद करो, काम तुम्हारे काम आएगा, मैं तुम्हारे काम नहीं आने वाला। तो खैर, ये आपकी आपने जो चीज़ कही मुझे थोड़ी सी लगी, ऐसा भी नहीं कि मुझे बुरी लगी, नहीं, बुरा भी क्या, मुझे क्या बुरा लगेगा, है ना। मैं किसी की बात का ना बुरा लगाता हूँ ना भला लगाता हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा ख़ास किसी का फ़र्क पड़ता नहीं है, है ना। क्योंकि किसी को मैंने इतना अपना मान नहीं रखा है कि उसकी बात का मुझे अच्छा या बुरा भी लगे। मुझे अच्छा लगता है तो सिर्फ अपनी बात का, अपने गुरुओं की बात का, बुरा लगता है तो भी सिर्फ अपने गुरुओं की बात का, और गुरुओं की बात का भी बुरा तब लगता है जब मैंने कुछ गलती करी हो, और बुरा उन पर नहीं खुद से लगता है कि ऐसा मैंने मौका ही क्यों दिया कि इनको कहना पड़े। तो खैर, मुझे आपकी बात का भी कोई बुरा नहीं लगा, मैं लगाता ही नहीं। पर हाँ, ये बताना भी मेरा ही फ़र्ज़ था कि किस वजह से आपकी कुछ उम्मीदों पे मैं अगर खरा नहीं उतरता हूँ, तो वो ये है कि उम्मीदें कुछ ज़्यादा ही बढ़ चुकी हैं आप लोगों की, है ना। अच्छा, देर मुझे कितनी लग रही है आपकी आ, हर सवाल का जवाब मैं दूं ये कहीं नहीं लिखा हुआ है, है ना। पर फिर भी मैं देता हूं क्योंकि मुझे अच्छा लगता है देना। जिम्मेदारी समझ के तो मैं किसी की आ, चाकरी तो मैं कहीं ना करी है ना करूंगा और ना करता हूं, है ना। मैं बादशाह हूं तो अपने काम का, और ग़ुलाम हूं तो सिर्फ ऊपर वाले का और अपने काम का, किसी और का नहीं। किसी और का बादशाह नहीं हूं और किसी और का ग़ुलाम भी नहीं हूं मैं कि मुझे उसके जवाब देने ही पड़ेंगे, है ना। कई बार मसरूफ़ी रहती है, थोड़ी व्यस्तता रहती है, उस चलते उसके चलते मैं नहीं चीज़ें कर पाता हूँ। अगर आप ये खुद कह रहे हैं ना कि आप जितने भी आगे बढ़ जाएं, अगर मैं आगे बढ़ा हुआ हूँ तो ये भी तो सोचिए मेरे पास काम भी तो हज़ार होंगे। कितनी Online Classes मैं लेता हूँ, है ना, कितनी वीडियोज़ हमारे हर आए दिन वीडियोज़ आते हैं, कितनी रिकॉर्डिंग्स हमारी हर आए दिन होती है। हाँ, मैं माफ़ी ज़रूर चाहूँगा कि मैं आपके जवाब नहीं दे पाया आपके सवाल का, उसकी मुझे उसका खेद भी है, उसकी माफ़ी भी है मेरी तरफ से, क्षमा प्रार्थी भी हूँ मैं। लेकिन ये भी नहीं कि मैं मेरी जिम्मेदारी थी कि मुझे उसी समय जवाब देना ही था। तो ये तो हो गई मेरी तरफ से बात। अब दूसरा मैं आपको एक और चीज़ समझाऊंगा, सिखाऊंगा कि आपकी तरफ से क्या होना चाहिए। मैंने ये किस्सा हज़ारों बार सुनाया है मेरे पिताजी और गुरुजी का, कि उस किस्से से कितना सब्र आप सीखते हैं कि एक विद्यार्थी में कितना सब्र होना चाहिए।
पूरे दिन गुरुदेव के सामने पिताजी कॉपी खोलकर बैठे रहे कि अब वो चेक करेंगे मैं जो चीज़ तैयार करके लाया हूँ, और पूरे दिन में गुरुजी को टाइम नहीं मिला। वो दूसरों को सिखाते रहे और पिताजी को समय नहीं दिया। तो आखिर में तंग आकर गुरुजी ने, पिताजी ने दिन के एंड में कॉपी थोड़ी ज़ोर से बंद ये कर दी, इस निराशा में कि यार ये तो इनके पास तो टाइम ही नहीं है। तब उस दिन मेरे दादा गुरुजी ने पिताजी को सिखाया, समझाया कि सब्र किसे कहते हैं सीखने में। वो एक स्टूडेंट की तरफ से बता रहा हूँ मैं आपको। पहले तो मैंने बता दिया कि टीचर के पास क्यों टाइम नहीं होता है, अब मैं ये बताता हूँ कि स्टूडेंट को कितना सब्र रखना होता है और कब अपना धैर्य जो है वो खो देना होता है। आपको तो फिर भी सिर्फ तीन दिन हुए हैं, है ना, वेंसडे ना, आज क्या है, संडे, तीन चार दिन हुए आपके सवाल का जवाब ना मिले। हमें तो महीनों हो जाते थे अपने गुरुओं के पास जाते जाते वो सवाल का जवाब हमें नहीं मिलता था, पर तब भी हमने धैर्य नहीं खोया है, क्योंकि हमने यही सीखा है कि गुरु से वो जो सवाल है वो उसका जवाब देंगे अपने वक्त अनुसार। हमारा काम है पूछना और फिर स्वाध्याय करना। उनकी जिम्मेदारी नहीं है, ये रिश्ता है। समझ रहे हैं? माँ बाप का भी ऐसे नहीं कि माँ बाप की जिम्मेदारी है कि वो तो हमें खिलाएंगे ही, पालेंगे ही। अरे क्यों पालेंगे भाई, कहीं लिखा हुआ है क्या कि माँ बाप तुम्हें पालेंगे ही पालेंगे? वो अपनी इच्छा से, अपनी खुशी से तुम्हें संस्कार देते हैं, तुम्हारी पा, तुम्हारा पालन पोषण करते हैं। कहीं नहीं लिखा है, सरकार ने तो कहीं नहीं लिखा हुआ है। करते हैं ना बच्चे, बच्चों को पैदा करके छोड़ देते हैं ना। क्यों छोड़ पाते हैं? क्योंकि कानून में कहीं नहीं लिखा हुआ है कि बच्चा पैदा किया तो उसको पालना भी पड़ेगा। नहीं, इच्छा अनुसार होती है वो काम। तो ये रिश्ते में यही होता है, लेन देन रिश्ते का जो है, ठीक है। खैर, उम्मीद तो मुझे यही है कि आप मेरी इन बातों का बुरा नहीं लगाएंगी, और बुरा लगाना भी नहीं चाहिए, क्योंकि मैंने आपके काम की ही चीज़ें बोली हैं और कुछ मेरे ख्याल से आपका अपमान मैंने नहीं किया और कुछ ऐसा भी नहीं बोला कि जिससे आपको बुरा लगना चाहिए। शायद मैंने सारी सत्य बातें ही बोली हैं, अपने अनुभव अनुसार भी, और जो मैंने सीखा जाना है वही बताया है, ठीक है।